गूट इवनिंग सर, सर मैं आपसे ये बोलना चाहती हूँ, सर इस पेंडमिक सिचुएशन के दौरान, जब हमारे पूरा साल ऐसे ही निकल गया, ओनलाइन क्लासेज हुई हैं, ओनलाइन स्टडीज हुई हैं, बहुत नेटवर्क इशू रहा है इस दौरान, सर अगर हम कभी टीचर से ये बोलते थे, कि सर नेटवर्क इशू है या मैब नेटवर्क इशू है, तो वो सिंपली ये बोलते थे, कि दौबारा जॉइन कर लो, सर सेम वही कंडीशन आती थी दौबारा, जॉइन करने के बाद भी, सर, मतलब हमें खुद अंदर से ये लगता था, कि कहीं अपकी बार टीचर ये न बोल दे, कि आप खुद से बोल रहे हो, मीन्स टू से, कि हम दौबारा फिर ये नहीं बोल सकते थे, कि मैम, अब भी वोईस आपके क्लियर नहीं आ रही है, या भी नेटवर्क इशू है, सर, इस कंडिशन में, हम ओफलाइन एक्साम कैसे दे सकते हैं, सर, स्कूल इतना फोर्स कर रहा है, इन फैक्ट मेरे दो एक्साम हो चुके हैं, सर, स्कूल में बिल्कुल भी सोशल डिस्टेंसिंग बिल्कुल नहीं थी, इन फैक्ट बच्चे हैंड शेक तक कर रहे थे, सर में अपनी स्कूल का नेम नहीं बताऊगी, बट आइम फ्रॉम दादरी, तो सर में यहीं बोलना चाहती हूँ कि स्कूल में सोशल डिस्टेंसिंग हो ही नहीं सकती, सर स्कूल फिर भी हमें इस बात को लेके फॉर्स कर रहा है कि आप आफ लाइन एक्साम्स तो अधरवाइस आपको फेल कर दिया जाएगा, सर यह कहां का अन्याय है, यह कहां का अन्याय है, सर इस कंडिशन में सुसाइट के लावट तो कुछ और दिखी नहीं रहा न, सर, कॉविड पोजिटिव भी बात में हमें फेल कर दिया जाता है, सर, अच्छे मांक्स नहीं आपाते हैं, तो सर, हमारे पेटेंस भी बहुत जादा हर्ट होंगे, और सर, दूसरा यह है, कंसरंट लेटर में यह बात साफ लिखी गई थी, कि अगर कोई बच्छा कॉविड पॉजिटिव निकलता है, तो आप स्कूल की अगेंस कोई लीकल एक्शन नहीं उठा सकते, सर, जब स्कूल ने अपनी तरफ से यह बाते क्लियर कर दी हैं, और हम अपनी तरफ से कुछ बाते क्लियर करना चाहते हैं, तो स्कूल हमें बोलने नहीं दे रहा है, सर, में एक सर है, स्कूल के, मतलब प्रिंसिपल है, सौरी, सर नहीं, वो प्रिंसिपल है, सर, मेरे फादर की उनसे बात हुई थी, तो दे सेड कि नहीं पूरी सोशल डिस्टैंसिंग है, सेनिटाइजेशन होती है डेली, और आप अपने बच्चे को भेजती है, कुछ नहीं हो रहा, किसी बात का वो नहीं है, सर, नेक्स टे में स्कूल गई, तो मुझे पता चला, सर, हैंड सेनिटाइजेशन तो हुई थी, पर जिस तरीके से वो बोल रहे थे कि सेनिटाइजेशन, प्रॉपर सेनिटाइजेशन है, वो नहीं थी, और सच सोशल डिस्टैंसिंग नाम की तो कोई चीज़ ही नहीं थी,